हेलो स्टूडेंट, मैं Dr. Jagrati Meena. हम यहाँ पर केमिकल बॉन्डिंग पढ़ रहे हैं। इसका आज लेक्चर सेवन है और अभी हम जो रनिंग में पढ़ रहे हैं वो है type of hybridisation. Type of hybridisation में हमने sp, sp2 और sp3 प्रकार का जो Hybridisation है वो पढ़ लिया है। आज हम इस लेक्चर के अंतर्गत sp3d, sp3d2, sp3d3 और dsp2 Hybridisation के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चौथे तरह का जो Hybridisation है वो है sp3d संकरण। sp3d संकरण में S उपकोष का एक कक्षक होता है और P उपकोष के तीन कक्षक होते हैं और D उपकोष का एक कक्षक होता है dz square. ये आपस में मिक्स होकर के पांच sp3d hybrid orbital बनाते हैं जो कि ट्राइगोनल द्विपिरामिड संरचना में व्यवस्थित रहते हैं। इनमें से तीन कक्षक एक ही तल में 120 डिग्री के कोण पर होते हैं और त्रिभुजाकार समतलीय रूप में ओरिएंटेड रहते हैं। और ये ऑर्बिटल जो है वो इक्वेटोरियल हाइब्रिड ऑर्बिटल कहलाते हैं और बाकी के जो दो कक्षक हैं वो ट्राइगोनल के लंबवत ऊपर नीचे की तरफ स्थित होते हैं और ये ऑर्बिटल जो है वो त्रिभुज के साथ में 90 डिग्री का कोण बनाते हैं और स्वयं जो है एक दूसरे के साथ में 180 डिग्री का कोण बनाते हैं। और ये दोनों ऑर्बिटल जो हैं जो कि ऊपर नीचे होते हैं ये एक्सियल हाइब्रिड ऑर्बिटल कहलाते हैं। यहाँ पर ये डायग्राम में देखिए बताया गया है, एक एस ऑर्बिटल है और ये तीनों पी ऑर्बिटल हैं और ये डी जेड ऑर्बिटल है। ये मिक्स होकर के इस तरह से sp3d hybrid orbital का निर्माण करते हैं। ये sp3d hybrid orbital कहलाते हैं। यहाँ पर अब हम sp3d Hybridisation के कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे। पहला एग्जाम्पल है PCl5। PCl5 जो मॉलिक्यूल है उसमें सेंट्रल एटम जो होता है वो P होता है। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर हम देखें फास्फोरस का तो ये होता है three S two, three P three, three D zero. यहाँ पे डी ऑर्बिटल जो है वो वैकेंट है। एस में दो ऑर्बिटल, दो इलेक्ट्रॉन है, पी में तीन है और डी वैकेंट है। ये इसकी ग्राउंड स्टेट है। एक्साइटेड स्टेट में क्या होगा कि जो थ्री एस ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन है वो जंप करके डी ऑर्बिटल में आ जाएगा। तो अब थ्री डी में यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन आ गया इसकी एक्साइटेड स्टेट में। तो यहाँ पर हमारे पास एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच हाइब्रिड ऑर्बिटल प्राप्त हो गए। यहाँ पर ये देखिए ये sp3d hybrid orbital है पांच। अब हमारे पास में यह पांच ही Cl है तो हमें पांच ही हाइब्रिड ऑर्बिटल चाहिए थे, तो पांच प्राप्त हो गए। अब ये जो पांच क्लोरीन परमाणु हैं ये फास्फोरस के साथ में सिग्मा बॉन्ड का निर्माण करेंगे। देखिए यहाँ पे ये एक क्लोरीन, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, ये पांचों क्लोरीन जो है वो पांच sp3 hybrid orbital के साथ में सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं और बंध बनाने की स्थिति में 3s कक्षक का एक इलेक्ट्रॉन खाली 3dz कक्षक में स्थानांतरित हो जाता है। ये मैंने आपको बता दिया और ये स्थानांतरित होने के बाद ही इसमें एक्साइटेड स्टेट प्राप्त होती है। तो ये था sp3d hybrid और Hybridisation का एग्जाम्पल। पी परमाणु के प्रत्येक sp3d संकरित कक्षक जो हैं वो क्लोरीन परमाणु की अर्धपूर्ण भरी हुई कक्षक के साथ में अतिव्यापन करते हैं और यहाँ पर PCl5 में PCl sigma bond का फॉर्मेशन होता है। यहाँ पर पाँच PCl sigma bond बनते हैं। PCl5 में sp3d संकरण होता है जिससे इसकी त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय असममिति असिमेट्रिक संरचना होती है। क्योंकि इसमें संकरित कक्षक दो प्रकार के होते हैं जो कि दो कोण पर उपस्थित होते हैं, एक 90 डिग्री के कोण पे और 120 डिग्री के कोण पे। It means इसमें दो कोण बनते हैं 90 डिग्री और 120 डिग्री। ये कारण है कि PCl5 जो है वो अत्यंत क्रियाशील यौगिक है, जो कि ठोस अवस्था में ही विघटित होकर के अधिक स्थायी सममित संरचनाएँ देता है। ये PCl5 है, ये PCl4 में इजीली कन्वर्ट हो जाता है। ये जो है वो PCl5 का स्ट्रक्चर यहाँ पर दिया गया है, जो कि त्रिकोणीय द्विपिरामिडल है, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल है। यहाँ पर ये देखिए एक 90 डिग्री का कोण है और ये 120 डिग्री का कोण है। तो ये जो ऊपर और नीचे की तरफ होते हैं त्रि, त्रिभुज के, वो अक्षीय संकर कक्षक कहलाते हैं, एक्सियल हाइब्रिड ऑर्बिटल कहलाते हैं। और जो यहाँ पर कोने पर होते हैं उन्हें हम भूमध्य संकर कक्षक कहते हैं, इक्विटोरियल हाइब्रिड ऑर्बिटल कहते हैं। sp3d Hybridisation का एक और एग्जाम्पल हम यहाँ पे देखते हैं, ClF3। ClF3 में अगर हम सेंट्रल एटम ढूंढे तो वो क्या होगा, वो होगा Cl। ठीक है, यहाँ पर F के हमारे पास में तीन परमाणु हैं, तो जो क्लोरीन है उसका electronic configuration three S two, three P five, three D zero होता है। अब ये तो है ग्राउंड स्टेट में। एक्साइटेड स्टेट में क्या होगा यहाँ पर कि जो थ्री पी है, थ्री पी के अंदर एक इलेक्ट्रॉन जो होता है वो जंप करके थ्री डी में चला जाता है। यहाँ पर टू एस ऑर्बिटल से इलेक्ट्रॉन जंप नहीं करेगा, यहाँ पर थ्री पी ऑर्बिटल से एक इलेक्ट्रॉन जंप करके थ्री डी में जाएगा। तो अब देखिए यहाँ पर हमें पांच sp3d hybrid orbital मिलते हैं, वो किस तरह के होते हैं ये देखिए यहाँ पर इस डायग्राम में बताया गया है। पांच sp3d hybrid orbital हैं, जिसमें से जो दो हाइब्रिड ऑर्बिटल हैं उनमें lone pair of electron present है और बाकी के तीन जो हैं वो आधे भरे हुए हैं, उनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। अब हमें यहाँ पर तीन ही ऐसे ऑर्बिटल चाहिए थे जिनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो, क्योंकि हमारे पास में क्लोरीन से जुड़े हुए जो एटम है वो भी तीन ही है। मीन्स यहाँ पर F की एफ का जो नंबर है वो भी तीन है। तो हमें तीन ही ऐसे ऑर्बिटल चाहिए थे जिनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हो। बंध बनाने की स्थिति में थ्री पी का एक इलेक्ट्रॉन थ्री डी में स्थानांतरित हो जाता है। ठीक है, सी एल एफ थ्री में क्लोरीन परमाणु पर sp3d Hybridisation होता है और क्लोरीन परमाणु की तीन sp3d संकरित कक्षक जो होते हैं वो F परमाणु के साथ में सिग्मा बॉन्ड का निर्माण करते हैं और इसमें C F, C F, C F इस तरह से तीन सिग्मा बॉन्ड बनते हैं। शेष दो sp3d संकरित कक्षक जो हैं उनके पास में लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन रहता है। सी एल एफ थ्री की जो शेप होती है वो टी शेप हो जाती है। अब होनी तो चाहिए ट्राइगोनल बाइपिरामिडल क्योंकि यह sp3d Hybridisation हो रहा है, परंतु यहाँ पर दो lone pair of electron present होते हैं, इसलिए इसकी जो स्ट्रक्चर है सी एल एफ थ्री की वो टी शेप की हो जाती है। यहाँ पर देखिए टी शेप की स्ट्रक्चर बताई गई है, ये एक और ये दो यहाँ पर लोन पेयर हैं और ये C L F, C L F और सी एल एफ यहाँ पर तीन सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है। तो ये थे sp3d के एग्जाम्पल। sp3d का एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं हम, X F two. X F two में क्या होता है, जो एक्स ई होता है वो सेंट्रल मेटल एटम होता है, सॉरी सेंट्रल एटम होता है, और एक्स ई के अंदर जब हम ग्राउंड स्टेट में देखें तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन five S two, five P six और फाइव डी जीरो होता है। जब ये एक्साइटेड स्टेट में होता है तो इसमें से एक इलेक्ट्रॉन जो है वो प्रमोट होकर के डी ऑर्बिटल में चला जाता है। ठीक है, फाइव पी का एक इलेक्ट्रॉन फाइव डी में प्रमोट हो जाता है और इस तरह से हमारे पास में पांच S P three D hybrid orbital प्राप्त होते हैं। तो यहाँ पर एक, दो और तीन जो हाइब्रिड ऑर्बिटल हैं उनमें lone pair of electron present है और बाकी के दो में एक एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। और हमें यहाँ पर एक्स ई एफ टू है तो एफ यहाँ पे दो ही है, तो हमें दो ही ऑर्बिटल ऐसे चाहिए थे जिनमें कि एक ही इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हो, मतलब कि इलेक्ट्रॉन जो है वो अनपेयर्ड हो। तो एक्स ई एफ टू अणु में एक्स ई परमाणु पर S P three D Hybridisation होता है और एक्स ई परमाणु जो होता है उसके दो संकरित कक्षक एफ परमाणु के साथ में सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं और जो तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल हैं उनमें लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो अब यहाँ पर तीन lone pair of electron present है तो इसलिए इसकी शेप जो है वो और थोड़ी सी चेंज हो जाएगी। तो एक्स ई एफ टू की जो शेप है वो रेखीय होती है, लीनियर होती है। ये देखिए एक्स ई एफ टू की ये लीनियर शेप है और यहाँ पर एक, दो, तीन lone pair of electron present है।
यहाँ पर ये टेबल दर्शाई गई है जिसके अंदर sp3d Hybridisation किन किन मॉलिक्यूल्स में होता है उसके एग्जाम्पल दिए हुए हैं और इन मॉलिक्यूल में कितने सिग्मा बॉन्ड होते हैं वो बताए गए हैं, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने प्रेजेंट रहते हैं वो बताए गए हैं, बॉन्ड एंगल और इन मॉलिक्यूल की शेप को भी दर्शाया गया है। तो इस टेबल के जरिए आप कुछ मॉलिक्यूल्स में देख सकते हैं कि sp3 Hybridisation होता है। एग्जाम्पल जो है Hybridisation का वो है sp3d2 Hybridisation. sp3d2 Hybridisation में S उपकोष का एक कक्षक, P उपकोष के तीन कक्षक और D उपकोष के दो कक्षक। ये दो कक्षक कौन से होंगे? ये होंगे d x square y square d z square. ये आपस में मिक्स होकर के छह sp3d2 hybrid orbital बनाते हैं और इनकी जो स्ट्रक्चर होती है वो ऑक्टाहेड्रल होती है, या अष्टफलकीय संरचना में ओरिएंटेड रहते हैं। अष्टफलकीय संरचना में चार जो हैं वो हाइब्रिड ऑर्बिटल स्क्वायर के कोनों पर स्थित होते हैं और जबकि जो से, जो रिमेनिंग दो बचते हैं वो स्क्वायर के ऊपर और नीचे रहते हैं और इस प्रकार ये स्थायी सममित संरचना बनाते हैं जिसमें बॉन्ड एंगल 90 डिग्री का होता है। इस डायग्राम में sp3d2 hybrid orbital का फॉर्मेशन दर्शाया गया है। यहाँ पर ये एक s orbital है और ये एक, दो और तीन, ये तीन जो हैं वो p orbital हैं और ये दो जो हैं वो d orbital हैं। तो ये पांचों ऑर्बिटल्स जो हैं वो मिलकर के sp3d2 hybrid orbital बनाते हैं जिसकी शेप यहाँ पर दिखाई गई है। ये इस तरह से sp3d2 hybrid orbital का फॉर्मेशन होता है। sp3d2 Hybridisation का एग्जाम्पल लेते हैं SF6। यहाँ पर SF6 में S जो है वो केंद्रीय परमाणु है और S का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर हम देखें तो वो होता है three S two, three P four, three D zero. यहाँ पर डी ऑर्बिटल वैकेंट है। अब हमारे पास में यहाँ F के कितने परमाणु हैं? F के हमारे पास में यहाँ पर सिक्स एटम है। तो हमें यहाँ पर जो है वो छह ऑर्बिटल ऐसे चाहिए होंगे जिनमें कि इलेक्ट्रॉन जो हो वो अनपेयर्ड हो। तो जो s orbital है, थ्री एस ऑर्बिटल, उससे एक इलेक्ट्रॉन उठ करके थ्री डी में चला जाएगा और थ्री पी से भी एक इलेक्ट्रॉन थ्री डी में चला जाएगा। तो हमारे पास एक एक्साइटेड स्टेट आ जाएगी और ये थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी, यहाँ पर डी के दो ऑर्बिटल, ये मिलकर के छः S P three D two hybrid orbital बनाएंगे और ये एक्साइटेड स्टेट कहलाएगी। ठीक है, अब ये छः S P three D two hybrid orbital जो होंगे वो छः एफ परमाणु के साथ में सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन करेंगे। ये देखिए सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है। बंध बनाने की स्थिति में थ्री एस कक्षक व थ्री पी कक्षक का एक एक इलेक्ट्रॉन थ्री डी खाली कक्षक में स्थानांतरित हो जाता है और सल्फर एस परमाणु की प्रत्येक S P three D two संकरित कक्षक फ्लोरीन परमाणु की अर्धपूर्ण भरी हुई पी कक्षक से अतिव्यापन करके एस एफ सिक्स जो है उसके अंदर S और F के बीच में सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है और छह एस एफ सिग्मा बॉन्ड बनते हैं। अतः एस एफ सिक्स में S P three D two hybridisation होता है और इसकी जो शेप होती है वो ऑक्टाहेड्रल होती है और यहाँ पर इसकी ये शेप बताई गई है। ये देखिए इस डायग्राम में शेप शो करी गई है जो कि ऑक्टाहेड्रल है। तो एस एफ सिक्स में ऑक्टाहेड्रल शेप होती है क्योंकि इसमें S P three D two hybridisation होता है। दूसरा एग्जाम्पल है I F five, ठीक है। I F five में जो आई है, आयोडीन है, वो सेंट्रल एटम है और इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर हम देखें तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है four D ten, five S two और फाइव पी फाइव और फाइव डी ज़ीरो। यहाँ पर जो डी है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन नहीं है, डी ऑर्बिटल वैकेंट है। तो ये इसकी ग्राउंड स्टेट है। और एक्साइटेड स्टेट में क्या होगा, एक्साइटेड स्टेट में इसमें जो है वो फाइव पी कक्षक के दो इलेक्ट्रॉन जो हैं वो फाइव डी ऑर्बिटल में चले जाएंगे। देखिए एक्साइटेड स्टेट में ये जो फाइव डी, फाइव पी कक्षक है इसके दोनों इलेक्ट्रॉन एक यहाँ और एक यहाँ आ जाएगा। तो अब जो हाइब्रिड ऑर्बिटल बनते हैं वो ऐसे बनते हैं जिनमें से एक हाइब्रिड ऑर्बिटल में lone pair of electron present होता है। ये देखिए ये जो है ये lone pair of electron present है और बाकी के जो पांच हाइब्रिड ऑर्बिटल हैं उनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। और अब हमें यहाँ पर ऐसे पांच ही ऑर्बिटल चाहिए जिनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हो, क्योंकि यहाँ पर जो फ्लोरीन है उसके कितने एटम है, यहाँ देखिए पांच एटम है, तो हमें पांच ऐसे ऑर्बिटल चाहिए जिसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हो। तो पांच ऐसे ऑर्बिटल हमें यहाँ पर मिल गए। इन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन वाले हाइब्रिड ऑर्बिटल के साथ में जो पांच फ्लोरीन एटम है वो सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन करेंगे और यहाँ पर पांच I F sigma bond बनेंगे। I F five में आई परमाणु पर S P three D two hybridisation होता है और आयोडीन परमाणु की पांच S P three D two hybrid orbital fluorine परमाणु के पांच परमाणु के साथ में सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं। और जो एक S P three D two hybrid orbital होता है उसमें lone pair of electron present होता है। और जो I F five होता है उसकी जो स्ट्रक्चर होगी वो स्ट्रक्चर यहाँ पे स्क्वायर पिरामिडल होगी। ये देखिए ये स्ट्रक्चर है इसकी, स्क्वायर पिरामिडल स्ट्रक्चर शो की गई है जिसमें एक, दो, तीन, चार और पांच फ्लोरीन परमाणु है और ये एक लोन पेयर है। तो ये square pyramidal shape I F five की होगी, जबकि इसके अंदर जो Hybridisation होता है वो S P three D two होता है, परंतु एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की प्रेजेंस के कारण इसकी शेप डिस्ट्रॉय हो जाती है और इसकी शेप जो है वो स्क्वायर पिरामिडल प्राप्त होती है।
नेक्स्ट जो टाइप है Hybridisation का वो है sp3d3 Hybridisation. अब sp3d3 Hybridisation में S उपकोष का एक कक्षक, P उपकोष के तीन कक्षक और D उपकोष के तीन कक्षक, D X Y, Y Z और जेड एक्स, ये आपस में मिक्स होकर के सात sp3d3 hybrid orbital बनाते हैं, जो कि पंचभुजीय द्विपिरामिडीय संरचना में अभिविन्यासित रहते हैं। पेंटागोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री इनकी होती है। और ये पेंटागोनल बाइपिरामिडल स्ट्रक्चर में पांच हाइब्रिड ऑर्बिटल जो होते हैं वो पेंटागोन के पांच कोनों की तरफ रहते हैं और 72 डिग्री के कोण पर होते हैं और एक प्लेन में स्थित होते हैं और इन्हें एक्विटोरियल हाइब्रिड ऑर्बिटल कहते हैं। और जो बाकी के दो ऑर्बिटल्स होते हैं वो पेंटागोनल के ऊपर और नीचे की तरफ यानी कि लंबवत होते हैं और 90 डिग्री के कोण पर स्थित होते हैं। इन्हें एक्सियल हाइब्रिड ऑर्बिटल कहते हैं। यहाँ पर इसकी शेप बताई गई है पेंटागोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री। इसके अंदर देखिए ये ऊपर और ये एक नीचे हैं, ये जो है वो एक्सियल हाइब्रिड ऑर्बिटल हैं और ये जो पांच फ्लोरीन परमाणु हैं ये कोने पे हैं पेंटागोन के, ये जो हैं वो एक्वेटोरियल हाइब्रिड ऑर्बिटल कहलाते हैं। अब यहाँ पर I F seven इसका एक एग्जाम्पल है S P three D three का। तो I F seven में जो आयोडीन है वो सेंट्रल सेंट्रल एटम होता है और four D ten, five S two, five P five और फाइव डी जीरो ये इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है। अब यहाँ पर हमारे पास में क्योंकि सात एफ परमाणु है तो सात ऐसे ऑर्बिटल चाहिए जिनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, फाइव एस फाइव पी से दो और फाइव एस से वन, एक मतलब एक इलेक्ट्रॉन फाइव एस ऑर्बिटल से और दो इलेक्ट्रॉन फाइव पी ऑर्बिटल से जंप करके फाइव डी में आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए फाइव डी में तीन इलेक्ट्रॉन हो गए, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास में सात हाइब्रिड ऑर्बिटल आ गए S P three D three hybrid orbital जो कि सात हैं और हमें सात ही चाहिए थे। तो इन सातों हाइब्रिड ऑर्बिटल के साथ में जो फ्लोरीन परमाणु है वो सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं और इस तरह से आई I F seven में पांच I F sigma bond का फॉर्मेशन होता है। आयोडीन परमाणु की प्रत्येक S P three D three संकरित कक्षक फ्लोरीन परमाणु के अर्धपूर्ण भरे हुए पी कक्षक के साथ में अतिव्यापन करके सात I F sigma bond का फॉर्मेशन करते हैं। और I F seven में S P three D three संकरण होता है और इसकी जो स्ट्रक्चर होती है वो पेंटागोनल बाइपिरामिडल होती है, जो कि यहाँ पर देखिए शो करी गई है।
नेक्स्ट जो टाइप है संकरण का वो है dsp2 संकरण। dsp2 संकरण में डी उपकोष का एक कक्षक, एस उपकोष का एक कक्षक और पी उपकोष के दो कक्षक पार्टिसिपेट करते हैं और ये जो कक्षक हैं वो आपस में मिक्स होकर के हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाते हैं। इसमें बनने वाले चार संकर कक्षकों की लॉब एक स्क्वायर के चारों कोने की तरफ होती है और एक कक्षक की यह व्यवस्था जो है संकुल को स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री प्रदान करती है। सामान्यतः dsp2 संकरण चार उपसहसंयोजक संख्या रखने वाले धातु संकुल में पाया जाता है। संकरण में भाग लेने वाले चारों कक्षक खाली होने चाहिए क्योंकि ये खाली कक्षक लिगेंड के साथ उपसहसंयोजक बंध बनाते हैं। और इसमें dsp2 Hybridisation में जो डी उपकोष है उसका जो कक्षक होता है वो आंतरिक कक्षक होता है। dsp2 Hybridisation का एग्जाम्पल है NiCN4। यहाँ पर इस कॉम्प्लेक्स में जो निकल होता है वो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है और ये सेंट्रल एटम है। निकल का electronic configuration three D eight four S two four P zero hub होता है। अब यहाँ पर क्योंकि ये एक कॉम्प्लेक्स है तो इसमें जो मेटल एटम है वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन करेंगे और कोऑर्डिनेट बॉन्ड के फॉर्मेशन के लिए हमें पता है कि जो इलेक्ट्रॉन है वो डोनेट किए जाते हैं। तो इलेक्ट्रॉन जब डोनेट होंगे तो यहाँ पर मेटल एटम के पास में वैकेंट ऑर्बिटल होना जरूरी है क्योंकि लिगेंड जो है वो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जो है वो जंप करके और आगे वाले ऑर्बिटल में नहीं जाता है, जबकि बल्कि यहाँ पर क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग हो जाती है। यहाँ पर देखिए जो थ्री डी ऑर्बिटल है इसके अंदर ये सिंगल सिंगल जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या होंगे, एक्साइटेड स्टेट में ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पर ये देखिए ये इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हो जाएँगे। तो यहाँ पर हमारे को जो वैकेंट ऑर्बिटल है वो कितने चाहिए, चार, क्योंकि यहाँ पर सी एन कितने हैं हमारे पास में, चार हैं, ठीक है, साइनाइड जो है वो चार हैं, तो हमें चार वैकेंट ऑर्बिटल चाहिए। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग होने से थ्री डी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग होने से हमें एक डी ऑर्बिटल वैकेंट मिल जाता है, एक एस ऑर्बिटल हमारे पास वैकेंट है और यहाँ हम पी के जो हैं दो ऑर्बिटल यूज कर लेंगे। तो जो हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे वो dsp2 hybrid orbital होंगे और यहाँ पर टोटल चार dsp2 hybrid orbital बनेंगे, ठीक है। ये चारों dsp2 hybrid orbital जो हैं वो चार साइनाइड के साथ में कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन करेंगे। मीन्स ये जो साइनाइड होगा वो अपने जो इलेक्ट्रॉन पेयर है वो निकल को डोनेट करके और यहाँ पे कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा। संकरण के लिए Ni2+ के आठ इलेक्ट्रॉन चार डी कक्षकों में युग्मित हो जाते हैं, यानी कि चार जो इलेक्ट्रॉन डी ऑर्बिटल हैं उनमें इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग हो जाती है और एक जो डी ऑर्बिटल है वो खाली हो जाता है, जिससे एक डी ऑर्बिटल संकरण के लिए रिक्त हो जाता है। NiCN4 में इस प्रकार dsp2 संकरण से प्राप्त चार संकरित कक्षक CN यानी कि साइनाइड के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं और कॉम्प्लेक्स को वर्ग समतलीय ज्यामिति प्रदान करते हैं। स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री यहाँ पर इस कॉम्प्लेक्स की होती है। तो जो dsp2 Hybridisation है वो जनरली कॉम्प्लेक्सेस में ही मिलता है। तो यहाँ पर हमने Hybridisation के जो बाकी बचे हुए टाइप्स थे वो सब देख लिए। तो इस लेक्चर में Hybridisation जो है वो टॉपिक आपका समाप्त हो गया है और I hope सबको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी कि कितने प्रकार के Hybridisation होते हैं, किस किसमें कौन कौन सा Hybridisation पाया जाता है और किस तरह से हम किसी मॉलिक्यूल में Hybridisation निकाल सकते हैं। Thank you so much.